Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ चने दाल की कतली। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कप चना दाल को एक बाउल में डाल के उसमें पानी डालेंगे और फिर इसे एक दो घंटे के लिए भिगो के रख देना है। यहाँ पर हमारा चना दाल अच्छी तरह से फूल चुका है। इसे हमें अच्छी तरह से धुल के ले लेना है। जिस कप से मैंने चना दाल लिया था, अब उसी कप से हमें डेढ़ कप चीनी ले लेना है। मैंने यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखी है, जिससे हमारी कतली बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। बस हमें ये ध्यान देना है कि हमने जिस बर्तन से चना दाल लिया है, उसी बर्तन से थोड़ा शक्कर की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। तो एक कप चना दाल के लिए डेढ़ कप चीनी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसे साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ पे आठ से दस बादाम को लंबे स्लाइस में कट कर लिया है और छः से आठ पिस्ता को भी कट कर लिया है। थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ नारियल, फूड कलर, इलायची पाउडर, केवड़ा वाटर और घी। अब इसे साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ गैस पे एक पैन रखा है और उसमें ये चना दाल को डालेंगे। यहाँ मेरी गैस का फ्लेम मीडियम है और इसमें एक कप पानी डाल के इसे दो तीन मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे, क्योंकि ये पहले से भींगा हुआ दाल है तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें, ये जल्दी से बॉयल हो जाता है। अब इसे कवर कर देंगे और बीच-बीच में इसे ऐसे चलाते रहेंगे। ये जो ये झाग बन जाएगी तो इसे निकाल देना है। मैंने यहाँ पे सारे झाग को ऐसे निकाल दिया है और इसे फिर एक मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये बस हमें यहाँ दाल को इतना ही कुक करना है। अब इसे हम एक प्लेट में छान के पानी से अलग कर लेंगे और इसे ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में डाल के इसको पीस लेंगे। हमें यहाँ दाल को ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही पीस लेंगे। अब हमें जिस बर्तन में हलवे को बनाना है उस बर्तन में ये पिसे हुए दाल को डाल के मीडियम आंच पे लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेना है। यहाँ लगातार चलाना है, अगर आप रुक जाएंगे तो ये नीचे से जल जाएगा। अब इसमें एक चम्मच घी डाल के इसे लगातार दो तीन मिनट के लिए और भून लेंगे।
ये बस इतना ही भूनना है, ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। इसमें सोंधी सोंधी खुशबू आ जाएगी तो समझ लीजिए आपका ये दाल भुन चुका है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसी पैन में दो चम्मच घी डालेंगे। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और ये डेढ़ कप चीनी और ये एक कप दूध है, इसे भी डाल देंगे। और यहाँ पे मेरा गैस का फ्लेम मीडियम है, इसे मीडियम आंच पे लगातार चलाते हुए पका लेना है। जब इसमें एक बॉयल आ जाए फिर इसमें ये भुना हुआ चना दाल डाल के थोड़ा थोड़ा डाल के इसे मिक्स करेंगे। अब इसे लगातार चलाते हुए मीडियम आंच पे 10 से 15 मिनट पका लेना है। अब यहाँ पे मैंने एक पिंच फूड कलर ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। इसे लगातार चलाते हुए पकाना है, नहीं तो ये नीचे जलना शुरू हो जाएगा। यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर ऐड किया है। अब फिर इसमें डालेंगे केवड़ा वाटर। यहाँ पे एक चम्मच केवड़ा वाटर मैंने ऐड कर दिया है और फ्लेम को लो कर देंगे। और जिस बर्तन में इसे सेट करना है उसमें अच्छी तरह से घी को लगा के साइड में रख देना है। अब इसमें एक चम्मच और घी ऐड करेंगे और इसे लगातार मीडियम आंच पे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब ये यहाँ पे बिल्कुल हो गया है। अब इसे जिस बर्तन में सेट करना है उसको मैंने पहले से ही घी लगा के रख दिया था। अब इसमें पलट लेंगे। अब इसे किसी कटोरी या हाथ के हेल्प से इसको फैला लेंगे और इस पर ड्राई फ्रूट डाल के अच्छे से दबा देंगे। अब इसे तुरंत ही कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे डायमंड शेप में काटा है, आप जिस शेप में भी आपको पसंद है आप उस शेप में काट सकते हैं। अगर आप लोग इस तरीके से halwa बनाएंगे तो इसे दो महीना आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आप लोग इस तरीके से halwa बनाएंगे तो आपका halwa बिल्कुल परफेक्ट बनेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसे आप गर्मियों में भी लंबे टाइम तक रख के खा सकते हैं, ये नहीं ख़राब होगा। यहाँ पे मैंने हलवे को कट कर लिया है और ये देखिए ये कितना मज़ेदार बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर ये मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.